जय हिंद दोस्तों, all INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं मॉडल सेट तेरह के Test series number third के बारे में। तो आज हम Test series कितना देने वाले हैं, थर्ड। इससे पहले आपको Test series फर्स्ट और सेकंड करा चुके हैं, ये आपके लिए तीसरा Test series है। तो फ्रेंड, मैं वीडियो शुरू से करने से पहले एक बात बता दूं, अगर आप मेरे YouTube चैनल पर अभी तक नए हैं तो वीडियो के नीचे लाल बटन सब्सक्राइब जरूर दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे हर अपडेट सबसे पहले आप तक हम पहुंचा सकें। अगर आपको कोई भी जॉब का अपडेट चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके लिखें, मैं उसको जल्द से जल्द आपको उसका नोटिफिकेशन आप तक मैं जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे आपकी वो जानकारी आपको मिल सके। तो फ्रेंड, बिना देरी किए चलते हैं वीडियो को, कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछें। तो फ्रेंड, वीडियो शुरू से करने से पहले एक बात मैं क्लियर कर दूं, मैं Test series में आपको दो रूल रखता हूं जिसको आपको पालन करना चाहिए। जो फर्स्ट रूल है आपका, जैसे आपको 42 नंबर क्वेश्चन का आंसर पता है, 42 का आंसर पता है तो आपको कुछ नहीं करना है। इसका राइट आंसर जो होगा ए बी सी या डी, आपको कमेंट करके जो आंसर राइट हो वो आपको लिखना है। ये तो एक पहला रूल हो गया। दूसरा रूल, दूसरा रूल ये रखा गया है कि अगर मैं इस हर Test series में आपको एक या दो क्वेश्चन को नेसेसरी हर से Test series में छोड़ देता हूँ तो आपको कंपलसरी है कि वो आपको आंसर उसका सही से सही आपको बताना है। अगर आपको उसका आंसर नहीं पता है तो मेरे तरफ से कोई भी गूगल से आप खोजें या कोई भी बुक से खोजें तो उसको खोज कर ही आप आंसर बताएं। इसलिए कि आप जब भी एक क्वेश्चन को खोजने बैठते हैं तो एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा और आपके साथ क्लियर हो जाता है। तो फ्रेंड, बिना देरी किए चलते हैं इस वीडियो की ओर। अगर आपको कोई भी डाउट रहा तो कमेंट करके आप जरूर पूछ सकते हैं। तो हम जैसे 42 नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बैंक दर वह दर होती है, कौन सी दर होती है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वह दर जिस पर भारतीय रिजर्व बैंक अनुसूचित बैंकों की कर्ज देता है। इसका right answer option number C. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा, भारतीय डाक विभाग द्वारा स्पीड पोस्ट, जो हम स्पीड पोस्ट करते हैं उसकी का आरंभिक आरंभ कब हुआ या कब किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1986 में इसका आरंभ हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 44 नंबर के ग्रेगसन के नियम से आप क्या तात्पर्य है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुद्रा के संचार से, मुद्रा के संचालन से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा 45 नंबर, भारत में वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Kolkata. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा है 46 नंबर की ओर चलते हैं। मेरा अंतिम उद्देश्य प्रत्येक व्यक्ति की आंखों से आंसू पोंछना होगा, यह कथन निम्न में से किसने कहा है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Gandhi ji, Mahatma Gandhi ने इस कथन को कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस शास्त्रीय नृत्य के मुखौटे का प्रयोग किया जाता है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कथकली। कथकली में आपका ये प्रयोग होता है मुखौटे का। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है 48 नंबर, हुजेस उपग्रह संचार कंपनी निम्नलिखित में से किस दूरसंचार कंपनी के साथ विलय करेगी? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय एयरटेल। एयरटेल के साथ ये अपना संचय करेगी। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा उनचास नंबर, डैश कृषि विश्वविद्यालय में बौद्धिक संपदा का अधिकार सेल आईपीआर सेल के राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2019 के लिए चुना गया। कौन सा राज्य चुना गया है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Kerala. Next और अगला क्वेश्चन है startup policy sorry startup startup public द्वारा जारी की गई स्टार्टअप इकोनॉमिक रैंकिंग में 2019 में दस सौ देशों के बीच भारत का रैंक क्या है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सत्रहवा।
बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इक्यावन नंबर की ओर। कॉलिंग पद निम्न में से किससे होता है? किससे संबंधित होता है? Option number A, B, C या डी। इसके राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जनन विज्ञान से ये संबंधित है। चलिए नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा बावन नंबर, डिप्थीरिया रोग से ग्रसित होता है। कौन सा अंग ग्रसित होता है? Option number A, B, C या डी। इससे हमारा गला ग्रसित होता है। इससे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Next question चलते हैं तिरपन नंबर की ओर। ये क्वेश्चन आपको कमेंट करके बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा, इसलिए कि मैं इसका ये इसका राइट आंसर इसके पिछले वाले भी सेट में मैं करा चुका हूँ। अगर आपने नहीं करा है तो वो भी सेट करिएगा तो आपको पता हो जाएगा। इसका राइट आंसर जो होगा कमेंट करके आपको बताना है। प्रकाश संश्लेषण में हर पौधे द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, जल वाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड। आपको क्या बोला है? प्रकाश संश्लेषण, सोच लीजिएगा। उसके बाद आपको सोचकर राइट आंसर आपको देना है। तिरपन का जो भी इसका राइट आंसर है ए, बी, सी या डी, आपको कमेंट करके बताना है। ये कंपलसरी आपको ही बताना ही होगा, आप स्टडी करते हैं तो आपको बताना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा निकल गया है, एक शाकाहारी को अपने शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस कहाँ से मिल सकता है? Option number A, B, C या डी। क्या पूछ रहा है? शाकाहारी, आप गौर थोड़ा करिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, दूध से। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मरासम किस की कमी के कारण होता है? मरासम किसकी कमी के कारण होता है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। तो ये किसके कारण होता है? बच्चों में ये प्रोटीन की कमी के कारण ये रोग हो जाता है। नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में सॉरी निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है। निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है। Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा, मछली का लीवर तेल भरपूर होता है, कौन सा विटामिन रहता है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, vitamin D. हम नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं। मनुष्य के शरीर में छो, सबसे छोटी ग्रंथि है, कौन सी है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पिट्यूटरी आपको सबसे छोटी ग्रंथि है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कैंसर से लड़ने के लिए कौन सा जानवर उपयोगी होता है या है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तारा मछली, यानी फिश स्टार जिसको बोला जाता है इंग्लिश में, उसी को तारा फिश यहाँ कहा रहा है। हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर। साठ नंबर, सीमेंट और अस्थियों दोनों में विद्यमान तत्व है, कौन सा है? Option number A, B, C या डी। कौन सा तत्व विद्यमान है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, calcium. Calcium ये दोनों में विद्यमान है। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा है, कार्बन मोनोक्साइड अभिक्रिया 300 डिग्री सेल्सियस पर H2O से कराने पर बनती है, क्या बनती है? Option number A, B, C या डी। जब आपको कार्बन मोनोक्साइड से अभिक्रिया कराएंगे 300 डिग्री सेल्सियस पर हाइड्रोजन को, तो मिथेल में बनेगी, मीथेन बनेगी। Option number B is right answer. हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बावन नंबर, बासठ नंबर, साबुन के साथ तत्परता के साथ झाग बनाने वाला जल होता है। साबुन के साथ जो तत्परता के साथ झाग बनाने वाला जल होता है वो कौन सा होता है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कठोर जल। हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन के लिए। एल्यूमिनियम धातु का अयस्क है। Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बॉक्साइट का। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है, छिली हुई सब्जी को धोने से कौन सी, कौन सा विटामिन निकल जाता है? Option number A, B, C या डी।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी आप जब भी धोते हुए सब्जी को, कटे हुए सब्जी को धोएंगे तो उसमें से विटामिन सी निकल जाएगी। कौन सी विटामिन निकलेगी? सी। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन को चलते हैं। यदि किसी वस्तु का संपूर्ण आयतन में गुण एक समान हो तो ऐसे वस्तु को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समांगी। तो फ्रेंड आज का वीडियो समाप्त होता है। अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, इसलिए कि हर जॉब का अपडेट आप तक हम सबसे पहले लेकर आते हैं और पर डे आपको एक मॉडल सेट भी प्रोवाइड करते हैं, जिससे आपका जीके जीएस का आप Test series देने और आपका एक्यूरेंसी क्या आती है आपको पता चले। आप भले एक्यूरेंसी लिखे या ना लिखे, लेकिन 25 क्वेश्चन में आपको कितना सही हुआ अब वो आपको खुद से पता चल जाता होगा। तो चलिए बिना देरी किए आपको नेक्स्ट वीडियो हम जल्दी लेकर आएंगे, कुछ जैसे ही नया अपडेट आएगा। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन।